गुड मॉनिक स्टुडेंट्स चलो दोस्तो आज हम लोग अगें चेप्टर नूमर टू के बहुत सारे अच्छे नीट वाले MCQ सॉल करने वाले तो रेडी हो जाओ नोट में लेके and here we start first आपको दोस्तो एक electric potential के बारे में बुला है कि जिसका मतलब दोस्तो ये voltage है अब याद करो क्या था formula is equal to minus dv by dx यानी minus d by dx v की जगा पे क्या पूट करना पड़ेगा मेरे प्यारे बच्चो 4x square चलो फटा फट रेडी हो जाओ derivation start कर दो यानी minus 8x अब बच्चो कौन से point पे बोला है यह आपका point है p102 तो सीफ हमें x component ही चाहिए इसका मतलब x is equal to minus 8 और x की value 1 यानी minus 8 volt per meter अब अच्चो इसका मतलब positive वाला तो option आएगा ही नहीं यानी yes is my right answer दोसों यही mcq में अगर मैं data change करता हूँ आपके लिए मैं एक data लेके आया हूँ पी इस एक्वल टू दोसों प्लीज खुझ से ट्राइ करना पी इस एक्वल टू तू अपॉन एक्स स्क्वेर माइनस 4 यह दोस्तों आप खुझ से ट्राइ करना मैंने आपको data change करके दिया है चांटी से गिनना आपका answer आ जाएगा और point आपका वही है x is equal to 1 ही फूर्ट करना है ओके तो कुझ से ट्राइ करना next डाइग्राम दोस्तों डाइग्राम में देखो आपको 20 volt 40 volt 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 इसका मतलब दोसो एक भी पोटेंशियल है इसका मतलब आपको एसे भी तक जाने में इक भी पोटेंशियल के अंदर वर्क क्या करना पड़ेगा तो यह 2017 के अंदर एमसी क्यों आ चुका था आप देख सकते हो यह मीनिमम वर्क वाला मैक्सिमम वर्क वाला कर तो इस माई राइट आंसर मेरे प्यारे बच्च आप देख सकते हो यह रहा आपके सामने इस माई डाइग्राम ड्रॉ करना पड़ेगा ए माईनस टू के माईनस क्यू ए प्लस टू क्यू ए प्लस टू क्यू चैपिटल अप्लेस्ट एट इच अधर कॉर्णर ऑफ स्क्वेर ले लिया है तो एक काम करो दोस्तों इस स्क्वेर की रेडियस अगर मैं लेता हूं तो यहां भी इस स्क्वेर इस एडियस ए होगी तो अगर मैं इसका डाइग्नल ड्रॉ करूंगा तो यह हो जाएगा डाइग्नल रूट टू ए हैं तहां पर बोला है अट पॉइंट आप दू सेंटर मेरे प्यारे बच्चों यहां पर उन्होंने बात को चेंज कर दो बात को ऐसे चेंज किया कि इन्होंने बूला कि आप सेंटर पे फोकस करेंगे Swedish अरू थो एद्स का पोर्टेंसियल इसका पोर्टेंशिल इसका पोर्टेंशियल इसका पॉर्टेंशियल इसका क्लास भी फोर को के ऐंच क्यों बाइब है इसकी वेले दोस्तों मैं सुमॉल लिखता हूं क्यों कि मेरे को पता यह सब जगार पर स्मॉल रहने वाला है यहां पर के यहां पर माइब क्यू अपॉन के तो क्यू अपॉन के फ्लस टू क्यू बाया दोस्तो बात ऐसी नहीं है कि यह ढूंडो आपको बोला कि सेंटर पे उसका potential 0 है देखो अब मज़े की बात आना स्टार्ट हुआ देख सकते हो सेंटर पे potential 0 है यानि यहां पे 0 पूट करो सारी वैल्यू में से क्यूँ कटिया ने क्यूँ यहां पे plus q हो गया मारा काम q is equal to minus q मेरे प्यारे दोस्तो आप देख सकते हो a is my right answer आपको सीर फोर सेफ चार्ज को देखना होगा आपका काम खतम हो गया क्योंकि r constant next बच्चो a certain region of surface volume दिया है electric potential found to be 5 volt throughout नहीं सब जगा पे वर्टी को मतलब दोस्तो समझो magnitude of electric field दोस्तो क्या होगा magnitude of electric field मेरे प्यारे बच्चो 0 हो जाएगा क्यों 0 क्योंकि यह equipotential वाली बात हुई need 2020 में पूछा था बहुत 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 ही simple हो गया क्योंकि आपको इतने मीटर क्यूब में इतना वल्टेज चाहिए आपको magnitude ढूनना था in the region वो 0 क्योंकि inside तो वो तो 0 होता है next यह बहुत ही अच्छा है यह पहला है यह दूसरा पॉइंट अब आपको यह पॉइंट के बारे में बोला है कि इसका कॉडिनेट यह नौट है और इसका कॉडिनेट 0 है और आप माइनस क्यों चार्ज को लेके जा रहे हो यहां से यहां अब मैं आपको याद करवाओ दोस्तों बहुत शांती से एक दो चीज को समझना आपको क्या डूढ़ना है यह दूढ़ना है वर्क डन मतलब डवल्यू इंजिन एनर्जी अब दोस्तों एनर्जी की बात कर तो यू इस इक्वल टू के क्यू वान क्यू टू बाय आर अब तो देखना अगर मैं यहां पे पहले पॉइंट के लिए लिख रहा हूं तो के उसका चार्ज देख सकते हो यह रहा स्मॉल क्यू तो यहां पे हैं और यह चार्ज आपने बोला माई दोस्तों यह डिस्टंस का यह है क्यासर बिल्कुल वही तरीके से यह भी डिस्टंस होग इसका मतलब एनर्जी कॉंस्टंट होगी तो चेंज इनर्जी जीरो भरक भी दोस्तों जीरो हो जाएगा तो आपको देखना पड़ेगा कि आपका अंसर क्या आएगा यह इस माई राइट आंसर तो बहुत ध्यान से यह बहुत टफ एम सी क्यू नहीं यह पर ध्यान रखने वाले है और एलेक्ट्रिक चार्ज प्लस क्यू प्लस कुई यह रहा और आपको इलेक्रिक पोटेंश यह आपको एक सरफ यह सो नो बिल्कुल वही तरीके से यह सरफेस मिलेगा अब दोस्तों टोटल डिस्टंस आपका 2L है यह यह 2L होगा तो यह डाइगनल हो गया रूट 5L as well as यह भी रूट 5L होगा अब अब हरेक का पोटेंशिल फाइंड करो यानि V1 प्लस V2 प्लस V3 प्लस V4 वन यानि मैं अभी इसकी बात करूँ Q और इसका डिस्टंस इसकी बात करो चलो दोस्तों तो क्या आएगा और इसकी बात करो दोस्तों क्यों अपों मेरे पास यह चारो टम आ गये अब हर एक मेंसे दोस्तों देख सकते हो क्या कॉमन निकल जाएगा तो देखो k2 by l,1 निकल जाएगा कि 1 minus 1 by root 5 minus 1 by root 5 minus 1 तो देख सकते हो कि आपके पास ये दो चीज दो बार आई किस और नो ये चीज दो बार आई तो आप देखो कि इसके इसाब से आपको आंसर में क्या change मिले ये दो बार है और ये दो बार तो 2k bracket 1 minus 5 बट बच्चों यहाँ पे k नहीं है तो k का formula क्या पूट कर देंगे 1 upon 4 by epsilon not 4 by epsilon not 2 q 1 minus 1 by root 5 देख सकते हो दोस्तों ये हमारा अंसर आ गया so c is my right answer बहुत ही अच्छा mcq आपको थोड़ा match का concept ध्यान दखना हो ये बच्चा बहुत ही मस्ता है आपको series combination of n1 और capacitor c1 voltage 4b तो मैं पहली की बात करता हूँ तो series में इसका मतलब इसका capacitor होगा series का 1 वरसी याद करो capacitor है series में divide होगा अब उसकी energy की बात करोगे तो series की energy half cv square half cs की जगा n1 लिख दिया v की जगा 4v का whole square इसको अच्छे से लिखो तो half c1 n1 by 16 v square देखो मेरे पास ये पहली series वाली energy आ गई ये energy है इसलिए मैं इसको u define करते हैं दोस्तो और आगे क्या बोलाएं अब बच्छो आपको देखना है n2 capacitor c2 capacitor potential यानि अब हम लोग जा रहे हैं parallel में तो cp का मतलब यहां पे 2 c2 हो जाएगा क्योंकि दोस्तो ये combination किसमे हैं ध्यान से देखा parallel तो उसकी energy u parallel is equal to half cp v square half cp की जगा n2 c2 और voltage यहां पे v square है बच्छो कुछ नहीं करना आपको दोनों का ratio लेना है और यह बोलाए कि दोनों की energy same है same total energy है इसका मतलब दोस्तो समझ में आया energy change ही हो रही यानि parallel की energy और series की energy equal है चलो fast बच्छो half n2 c2 v square is equal to half c1 n1 16 v square v square v square बच्छो cut हो जाएगा half half cut हो जाएगा तो यहां पे क्या बचा n2 c2 यहां पे क्या बचा 16 c1 by n1 आपको चाहिए क्या c2 चलो दोस्तो c2 को subject बनाओ 16 c1 divide by n1 and 2 देखो यह रहा d is my right answer इसा मत सोचो के answer आगया बात खतम हो गई इसके जैसे numerical बनाओं तो आपको समझ में आ जाएगा अगर मैं n1 की जगा 5 put करता हूं 2 की जगा 3 put करता हूं और voltage को मैं as it is रखता हूं तो मेरा नया capacitor यह आएगा तो द्यान से देख लो और पक्का करें next बच्चो आपको एक combination दिया आपको पता है यह तीनों series में इसका मतलब यह first यह second यह third इसको मैंने connect कर दिया c4 के से c4 का मतलब c c c c अब बच्चो समझना उपर वाले सारे series में तो series में इसका मतलब charge equal होगा पर इसका amplitude sorry equivalent capacitance क्या आएगा देखो यह c4 का हूँ अभी कुछ नहीं मैं इसका सोचू तो 1 by c is equal to 1 by c dash 1 by 2c 1 by 3c क्यानि 1 by c dash is equal to दोस्तों अगर मैं इसका LCM लेता हूँ तो 6c आएगा 6 plus 3 plus 2 11 by 6c तो c dash is equal to 6 by 11 हो गया हमारा काम यह रहा 6c by 11 अब दोस्तों charge की बात करो तो parallel में voltage equal होता है तो अगर मैं charge की बात करूंगा तो उपर वाला charge q2 और नीचे वाला charge q4 इसका equivalent क्या है 6 by 11 और इसका 4c cv cv cut हो जाएगा 6 यानि 3 यहां पे 2 c divide by 20 पच्चो यह रहा आपके सामने b is my right answer बहुत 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 ही important numerical ज्यान से देख लो next a capacitor चार्ज with a battery and energy stored in u यानि initial बेच पे कुछ नहीं करना half cv square या फिर 2 square by 2 यह simple सी बात खतम हो गई अब क्या बोला है वो समझना पूँ now disconnect battery another capacitor same capacitor is now connected in parallel to the first u dash अब क्या करेंगे parallel बोला है तो इसका मतलब यहां पे charge sequel नहीं होगा charge zone में half half divide हो जाएगा क्यानि q by 2 to c square यानि q square by 4 यह 2 सी जाया दोस्तो इसको equation number 2 बोलो equation number 1 बोलो दोनों का ratio लेलो q by u dash इसका formula क्या था? q square by 2 सी इसका formula q square by 4 times यह cut हो जाएगा यह बात खतम u dash is equal to u यानि उसकी energy fourth portion यानि divide होगी क्योंकि you directly proportional to square by 2 यह technique apply करना बहुत ही काम में आएगा तो ध्यान से देख लो यह बहुत ही बढ़िया mcq था और हम आगे बढ़ते चलो यह समझना मस्त है electric force between two metal plate metal plate of isolated parallel plate capacity parallel plate capacity trans का formula a is equal to a epsilon 0 by d having charge q area a हमें धुनना क्या है independent the distance between two plates क्या चाहिए हमें force क्या चाहिए हमें force क्या फोर्स क्या फोर्स क्या बोलता हू F is charge V V को subject बनाते हैं तो Q is equal to CV Q C वेद वाला formula हम जानते थे V equal to ED Yes और No Yes sir Q को कुछ मत क्या समझना ध्यान से E वैसा का वैसा स्वरी C वैसा का वैसा C वैसा का हमें E को subject बनाना है तो मैं E को यहां पे लिख रहा हूं पर इसकी जगाप A Epsilon 0 by D तो DD cut हो गया बच्वो ध्यान से देखो E is equal to Q by A होगी आपका काम आपने बहुत शांती से देखा सारी चीज मिल गई यहां पे value में put करता Q A Epsilon 0 यानि मेरा force का equation to square by A Epsilon 0 बच्वो यहां कहीं भी D नहीं आता है इसका मतलब हमें जो बोला है उसमें ध्यान से देखो क्या distance पे depends का का यानि independent to the distance हो गया हमारा काम DD तो कट हो जाएगा यानि D पे dependent यह बहुत बहुत मस्सा है अब याद करो K1, K2 दे दिया है और यह relation देखो तो इलेक्ट्रिक फिल्ट को याद होगा E is equal to by K जिसका K ज्यादा होगा उसका इलेक्ट्रिक फिल्ट कम होगा यानि देखो E1 is equal to E by K1 as well as E2 is equal to A by K2 अब K2 ज्यादा है देख सकते हो K2 is greater than K1 यह ज्यादा है बच्चो इसका मतलब E2 आपका छोटा होगा बिक्रीज होगा तो देखना पड़ेगा E2 किसमें कम आता है यह रहा आपका E2 Yes E2 decrease होगा और यह दो जगा तो air है यानि हो तो conscious तो आपका E2 E1 से यह आपका E1 हुआ यह आपका E2 हुआ E1 से E2 कम होना चाहिए बच्चो Next Thank you दोस्तो बहुत है अच्छे से आपको निट में लगाता रहा थे तो प्लीज हमारे साथ जुड़े रहे और ऐसे में बहुत से E2 आपके लिए लेते आओंगा दोस्तों ध्यान से देख लो और पका कर दो